अब इस पुजिशन में देखे हैं कि वह मोदी होगा था मेरा यार मोदी साहब डेमोक्रेट्स को मुँ चड़ा के जा रहे हैं मिल रहे हैं कौन बंदा आएगा जो बाइडन से उसके होम स्टेट डेलावर उसके घर जाकर मिलता है और जाकर वहां से ट्रम्प को भी मिले नरेंद्र मोदी ने डेमोक्राट्स के खेमे को हिला दिया है जिहां दोस्तों फिर वो जो बाइडन हो गए कमला हैरेस हो गए इन सभी को शौक करते हुए एक न्यूस सामने आ रही है जैसे इंडिया ने मेरे सूस किया कि अमेरिकन्स ने मेरे एलेक्शन को खराब करने की कोश्चिश कैसे एक रहलीन उने की थी और में रहला पचास हजार लोग कठे हुए पचास हजार बंदे होस्टन में कटे हुए थे ठीक है जी कहा जाता है कि ये आज तक इतनी बड़ी रिसेप्शन किसी फॉरण लीडर से के लिए यूएस में नहीं हुए थी दोस्तों यहाँ पे हमें एक बात यहाद आती है कि बस कुछ महीने पहले जब भारत में चुनाओ था तो यूएस ने काफी यहाँ पे एलेक्शन इंटर्फरिंस किया था मेडिलिंग किया था रशिया ने तो क्लियरली यूएस पी एक्यूजेशन लगाया भी था इसमें ट्रंप नहीं कहा है कि फंटास्टिक मूदी उन्होंने कहा कि वो मुलाकात करेंगे फंटास्टिक मूदी से मूदी फंटास्टिक है और साथ उन्होंने कहा कि अब वो आ रहे हैं तो उनकी उनसे मीटिंग होगी आप आ रहे हैं अमरीका मैं खुद स्वागत के लिए जाओंगा मैं सोच रहा हुआ दोस्तों के साथ जाओंगा वहाँ पे एक पाकिस्तानी चैनल ने मुझे बड़ा क्रिटिसाइज किया कि यार आप मोदी भगत हो मोदी साब की बड़े आपका पहन हो इसकी वज़ा क्या है सारी अटेंशन जा चुकी है डॉनल्ड ट्रम पे ये स्टार्डम एन का आज के समय है आप कह लीजिए पॉलिटिकल वर्ल्ड में बाइडन को तो चलो कोई दुख नहीं होगा लेकिन कैमला हैरेस चुह है उसको तो नुकसान होगा उसकी वज़ा यह है कि कैमला हैरेस के तो सबको बहुत बड़ा जटका लगा है खबर यह आई है कि पियम मौधी डॉनल्ड ट्रम से मिलने वाले हैं गुनल्ड तरुम से मिलने वाले हैं जब यूएसे में एलेक्षण के दो महीने बचे हैं कुछ महीने पहले जब भारत में एलेक्षण था तो यूएस ने भारत के दखल अंदाजी की थी ऐसे में भारत ने यूसे को उसी की भासर में जवाब दिया है और बोला है कि हम चुप नहीं बठेंगे भारत भी वैसा ही जवाब देगा पियम मोदी को पॉपलिर्टी से डोनल्ड टरम्प को इसका फाइदा होगा पूर्व राष्टपती डोनल्ड टरम्प ने कहा है कि प्रधान मंतरी नरेंद मोदी अगले हफ़ते अमेरिका उनसे मिलेंगे रिपब्ली पार्टी के राष्टपती पद के उमीदवार टरम्प ने आयात सुल्क के मुद्दे पर भारत की आलोचना की वही पिये मोदी को उन्होंने संदार व्यक्ति बताया पिये मोदी 21 से 23 सितंबर तक अमेरिका के दोरे पर रहेंगे पिये मोदी अपनी यात्रा की शुवात कौर्ट नेताओं के समेलन से करेंगे जिसकी मेजबानी राष्टपती जोई बाइडन करेंगे इसके बाद पिये मोदी नियुवर्क जाएंगे और 22 सिप्तंबर को लॉंग आइलेंड में एक बड़ी समुदाय कारेकरम को संबोधित करेंगे इसके अगले दिन वह सहयुक्ति राष्ट मुख्याले के समिट आफ दा फ्यूचर कारेकरम में वैशिक नेताओं को संबोधित करेंगे तरुम टावर में भी मिल सकते हैं न्यू यॉर्क के अंदर तो इस वेरी इंट्रेस्टिंग यह चीज एक समझ यहां पिर यह है के ऑन इस वे बाक होम यह विल बीटिंग ट्रॉम्प इन फ्लोरीडा और वांसे पिर फ्लाइट लेके इस वे बीटिंग इंडिया बेरा इंडिया बेरा इंडिया प्रॉम्प ने अपनी एक कंपेंड में का है कि इंडिया जो है और लेकन मैं देखो मोदी के साथ मैं चीजें सारी ठीक कर दोंगा और इट मीन्स वो कहना ही अचारा था कि इंडिया ने हम से फाइदे उठाय हूए हैं लेकिन इंडिया जो था वो बीग अब्यूजर था ठीक है देन उसने कहना शुरू कर दिया अच्छा ट्रम की मैंने एक चीज़ नोट की है कि वो कहता कि मोदी इस फिंटास्टिक परसन ठीक है लेकिन इंडिया जो था वो बीग यूजर था ट्रेड की अंदे अब आप देखिए जरा जरा इसमें तोड़ी इस देखिए का कौन से लीडर जो है पहले जरा इस पर मैं बात करता हूं पर इसको वो हौडी मोडी भी लेके चलते हैं देखें आपको पता है कि विच लीडर वांटे तो सी डॉनल्ड ट्रॉंप और विच लीडर ग्लोबली जो हंगरी के प्राइम मिनेस्टर वो मिलेंगे उनको उनकी रहायशगा हमारे लोगो ठीक है उदर फ्लोरिडा के अंदर और आप कौन जा रहा है अब नरिंद्रमोधी जा रहा है विक्टर ऑर्बन ने पूरे यौरप से पंगा लिया हुआ है यसव्ञेर व papiस वकत वो टेर शिया से जंग बंध करो ठीक है और वो मिलने ग्याव एक और उसको ख़र्षा है के वो जीट सकता है अच्छा इन्डिया जो है वाइ इंडिया इस गूइंट टो सी डॉनल्ड अब देखें, वो within the United States, within the United States, कोई भी जो liberal left का leader है, liberal left का जो leader है, वो Trump से नहीं मिला, सारे right के populist leader जो हैं, वो इससे मिल रहे हैं, Victor Orban भी right का बंदा है, conservative है, Prime Minister मोदिर उनकी party BJP, they belong to right and conservative party है, उनकी, वो भी जो है, वो इससे मिल रहे हैं, जारी बात है, Biden को तो चलो कोई दुख नहीं होगा, लेकिन Kamala Harris, जो है, उसको तो नुकसान होगा, उसकी वज़ा ये है, कि Kamala Harris के तो ancestors India से थे, वो कह रहे जी, ancestors India से हैं, so Narendra Modi क्या परगाम दे रहा है, Indians को, go and vote for Trump, this is what Putin is, Putin ने भी तरीके तरीके से ये ही कहा है कि, हम जो है, वो Kamala Harris को support करते हैं, it means, don't vote for Kamala Harris, vote for Trump, ये देखें, ये जो बड़ी ताक्ते होती हैं, India is a big power, देखें, India can influence the elections of the United States, India America के elections को influence कर सकता है, मेरा ख्याल है, let's be little फ्रोड़ा सा होने कोश्च करें, जैसे इंडिया ने महसूस किया कि Americans ने मेरे elections को खराब करने की कोश्च की, कैसे, आपको याद है कि जब नरिद्रा मोदी ने, ये कहा Biden को, कि आएं 26 जन्वरी 2014 को, आएं कॉड की मीटिंग भी करें, और हमारे Republic Day भी भी आएं, आएं, तुम अगर नहीं, जो मेरे लिए खड़े हों, और हम खड़े नहीं होंगे, तो नरिद्रा मोदी बाइडन को या डैमोक्राट्स को ये अब गो के, वो बाइडन से मिल रहे हैं, ठीक है, अब अगर इंडिया को ये शौक हो, इंडिया को ये शौक हो, ये आप देखियेगा चीज को, इंडिया रिली वांट्स, लाइडन से मिल रहे हैं, और इसलिए वो कह रहा है कि वो फिंटास्टिक बंदा है, ठीक है जी, अब ये जो जो रेस हो रही है, अच्छा, नरिंद्रा मोदी, इट मीन्स, इस इस इंफ्लूंसिंग इंडियन वोटर्स, ट्रम को वोड़ डालो, वो ये कह रहे है, ये बेसिकली इंडियन्स थोड़ा सा अमरीका को कह रहे हैं कि थोड़ा से मेचे में रहो भाया, ठीक है, ये मैं आपको सची बाप बतार, तास वाट, इस रियालिटी, आप आ रहे हैं अमरीका, मैं खुद स्वागत के लिए जाओंगा, मैं सोच रहा हु ने मुझे बड़ा क्रिडिसाइज किया, कि यार आप मोदी भगत हो, मोदी साब की बड़े आप पहन हो, इसकी वज़ा क्या है, मैं रहे हैं, मैं हमेशा ये बात करता हूँ, कि मोदी साब, नैशनलिस्ट, मुझे सबसे ज्यादा जून की बात पसांद आती है, उनका नैश मिस्टर थे जो बगार इंविटेशन के ही रुखे थे तो आप सारी चीजें ऐसे ही ना कह दिया करें